अलो दोस्तों मैं लोकिष कुमार स्वागता आपका हमारी चैनल लोकिष दा रीडर व्लोग में वैसे तो हमने अमारे घर के आसपास में काफी पेड़ पूदी लागाए हुए हैं लेकिन हम आपको ले चलते हैं हमने एक पेड़ लगाय हुआ है उसका धरिश्या को दिखाते हैं यह देखें दुस्तों एक पौदा हमने लगाय हुआ है वह लगबग 10-11 साल का हो चुका है जिसमें पर्ष्ट बार यह फर्ल आपको दीख रहे हैं मैं कि यह देखिए आधि साइज भी काफी अच्छी प्राप्त कर चुके हैं यह दूर से तय से प्रतित होते हैं जैसे कि बंदर गपपच्छा ने में द्शिता हुआ देखाई दे रहा है यह देखें झैया कि देखिए दोस्तों कि यह थोड़े बाद में तयार हुए हैं और थोड़ा आगया यह देखिए थोड़ा कि यह आपको दिखाई दे रहा होगा कि यह कटेल का पूदा है दोस्तों जिसमें कटेल फर्ष्ट बार आई है यह दसाल का हो चुका है सर्दियों में लगबग इतनी साइज का इतना बड़ा फोदा लगबग यह सूख गया था दो बार लेकिन फिर भी आम ने इसकी अच्छी साग समाल करने के बाद में पानी खाट डालने की मज़े से यह तियार हुआ है पहली बार इसमें यह कटेल के फल प्राप्त हुए है बीजुचन अन्बोक्शिंग करते हैं चलिए पडम गपन दोस्तों अचे हम बोड़ा के पbodे से इसको थोड़ा अलग कर रहे। सब्सका तो काटने में और पार मॉबड़ी निकलता है इससे कटने में बड़ा पजोर आता इसको गाटने यह देखिए अभी कट नहीं रहा है दोस्तों कि सब्जी बढ़ी टेश्टी बनती इसकी और यह देखिए दोस्तों यह कटेल कट करके अलव गई है फेड़ से कि इसे काफी दूद निकरता हुआ इस कितने दांड से यह दिखिए इसे कितना दूद निकल RAF तोड़ा जूंब करके दिखाएं यह यह देखिए दोस्तों कि अब इसको गर ले जाकर करके हम काटेंगे तो भी बताएंगे इसको केटिंग कैसे करनी है सब भी कैसे बना जाती है है अब हम काटेल को कट करने वाले यह देखिए सफेज वे पानी की तरह है निकल रहा था है आम घ्रासा में शॉच्फ्ब्सान हो गया है अब इसका कट करने वैसे घ्र और अम सब्सक्राइड की तरह हैं नहीं कुछ बैंगन बैंगनी कटायन में आएंगे साहिद मेरे को नहीं लगते हैं इसके लिए तो हम यह बड़ा अथियार लेकर आएं दोस्तों यह देखिए इस पर हम लगाने के बाद में फिर हम इसको कट करें तो लीजे दोस्तों आईए इसको हम कट करने के लिए पहले अपने पूली बगर ही नहीं कट जाए यह देखिए दोनों तरफ इसके ओल लगाती लगाराओं में कि बहुत टाइट करता है दोस्तों यह और सब्जी जितनी टाइट कटेगा सब्जी आपको उतनी ही मज़दार कि बनने वाली है इसकी यह देखिए दोस्तों अब मैं इसको कट करता हूँ कि यह यह देखिए दोस्तों कि अब गाइज यह देखिए हमने इसको दो पार्टों में डिवाइड कर लिया है और यह दिखिए इसका कालर अंधर से यलो यलो कलर में निकला यह देखिए तो इस से आंदर से लगा इसे जैप यह अंदर से बहुत अच्छी तरह से पप्की हुई है अगर यह अंदर से सब्सक्री इसे लात चैट तो मैंKYThe nature बढ़ने वाली है और बड़ा मजा आएगा इसको खाने के बाद में अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें और हम आज इसको सब्सक्राइब करें तो आप भी जरूर पता रहे हैं हमारे घर बड़ा मजा मजा आने वाला तेंक दोस्तो